नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं बायर कंपनी का oberon insecticide यानी oberon kitnashak के बारे में। तो दोस्तों, oberon kitnashak क्या है और इसका टेक्निकल नाम क्या है, फसल में काम करने का सिस्टम क्या है, इसको उपयोग करने से क्या क्या फ़ायदा मिलता है, कौन कौन सी फसल में स्प्रे कर सकते हैं, डोज कितना है, प्राइस कितना है, मार्केट में इसके अलावा कौन सी नाम पे मिलता है, तो सब कुछ के बारे में हम डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बायर कंपनी का ओबेरॉन क्या है। तो ये कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है जो कि मकड़ीनाशक के हिसाब से विशेष कार्यकारी है। तो इसका टेक्निकल की अगर बात किया जाए तो इसमें जो टेक्निकल है Spiromesifen 240 SC form में मार्केट में अवेलेबल मिलता है। अब बात कर लेते हैं फसल में काम करने का सिस्टम क्या है, यानी जिसको मोड ऑफ एक्शन बोला जाता है। तो दोस्तों, ये कीड़ा के अंदर जो फैट संश्लेषण होता है उसको रोक देता है। इसके कारण कीड़ा का अंडा देना बंद हो जाता है। और इसको प्रयोग करने के बाद माइट और सफ़ेद मक्खी के शरीर को जो पानी होता है वो सूख जाता है, उसके कारण कीड़ा सूख के मर जाता है। अब बात कर लेते हैं इसको उपयोग करने से क्या क्या फ़ायदा मिलता है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले ट्रांसलेमिनर का कार्य करता है। अब ट्रांसलेमिनर क्या है इसको तो पहले आप लोगों को समझा चुके हैं, लेकिन फिर से एक बार बता दे रहे हैं कि ये फसल में जैसे हम लोग स्प्रे करते हैं तो पत्ते के ऊपरी भाग में स्प्रे होता है, लेकिन ज़्यादातर माइट, थ्रिप्स, वाइट फ्लाई पत्ते के नीचे रहता है, तो वहाँ तक कैसे पहुँचेगा? तो उसको पहुँचाने के लिए ट्रांसलेमिनर का एक केमिकल होता है, वो इसमें मिक्सिंग है, तो इसलिए इसमें ट्रांसलेमिनर पहले से ही है, इसमें से अलग से और स्प्रे करने का ज़रूरत नहीं है। इसमें जो सबसे बड़ी मेन खासियत बात है कि इसको स्प्रे करने के बाद बेनिफिशियल इंसेक्ट से भी सुरक्षित रहते हैं। अब बात कर लेते हैं कौन कौन सी फसल में हम लोग इसको स्प्रे कर सकते हैं। तो ये लगभग सभी सब्जी वर्गीय फसल में स्प्रे कर सकते हैं, जैसे कि मिर्चा, बैगन, भिंडी, टमाटर। उसके अलावा फल वर्गीय फसल में भी स्प्रे कर सकते हैं और फूल में भी स्प्रे कर सकते हैं। तो डोज की अगर बात किया जाए तो 1 ml पर लीटर के हिसाब से स्प्रे करने से कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिल जाएगा। प्राइस की अगर बात किया जाए तो 100 ml का प्राइस लगभग मार्केट में 500 से 550 रुपये के अंदर मिल जाएगा। और इसके अलावा मार्केट में PI company का वोल्टेज नाम पे भी सेम टेक्निकल में इस दवाई मिल जाता है। अब लास्ट में एक चीज़ जान लेते हैं, क्या इसके साथ किसी टॉनिक या फंगिसाइड को मिला के स्प्रे कर सकते हैं? तो जी हाँ दोस्तों, आप लोग टॉनिक या फंगिसाइड को मिला के स्प्रे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था बायर कंपनी का oberon insecticide के बारे में पूरी जानकारी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो आप लोगों के पास ले आते रहते हैं।